हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब लोग? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। देखिए SSC CGL 2019 के कोर्ट केस रिगार्डिंग अपडेट, आप जैसे मैंने आपको पता है कि एक वीडियो डाली थी जिसमें मैंने बताया था सीजीएल 2019 की कोर्ट केस में क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, उसी के रिगार्डिंग और आगे का कुछ अपडेट है, अलग अलग पॉसिबल आउटकम क्या हो सकता है कोर्ट का, एसएससी की क्या स्टैंडिंग है वगैरह वगैरह, दोनों पार्टीज क्या चाह रही हैं और क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, क्या पंद्रह फरवरी को रिजल्ट आ सकता है या नहीं आ सकता है। और एक बहुत कुछ चालीस पचास मैसेज इस चीज़ के आए, क्या भैया SSC CGL 2020 mains postponed होगा? तो आज इस बारे में बात करेंगे दोस्तों, आपको इन सारे क्वेश्चंस के आज इस वीडियो में आंसर मिलेंगे। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले छोटी सी सोशल इन्फो, Sedulous Chaudhary से टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जरूर ज्वाइन करें। हर वन डे रिलेटेड एग्जाम, खासतौर पर एसएससी वगैरह, इन सब की बहुत जल्दी आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। इसके अलावा इंस्टाग्राम पर भी आपको Sedulous Chaudhary से मिल जाऊंगा। देखिए सबसे पहले इसी क्वेश्चन को एड्रेस कर लेते हैं, क्योंकि ये क्वेश्चन कुछ चालीस तीस चालीस लोगों का कुछ बार बार मैसेज आ रहा है, तो ये बड़ा मुझे लगा कि मैं कि बच्चे क्यों भटक रहे हैं और इस पर पैनिक क्यों क्रिएट कर रहे हैं। क्योंकि देखा जाए, देखो SSC CGL, चलो कोर्ट केस है भी, मान लीजिए कोर्ट केस है वो सीजीएल 2019 पे है, कुछ भी होगा वो सीजीएल 2019 के रिगार्डिंग हुआ। अब इसमें यह है, दो तीन चीज़ें हैं कि भैया सीजीएल 2019 के अगर हियरिंग इतनी लेट हो गई और सब सब चीज़ें लेट हो गई तो फिर 2020 का कैसे हो सकता है कि नहीं हो सकता, ये क्या सीजीएल 2020 का पहले रिजल्ट दे देंगे, सीजीएल 2019 का वो देंगे, कुछ एक बहुत कॉमन क्वेश्चन आ रहे हैं। तो देखो सबसे पहले जो फाइनल रिजल्ट आएगा वो सीजीएल 2019 का ही पहले आएगा, सीजीएल 2020 का फाइनल रिजल्ट बाद में ही आएगा। अब ये कब आएगा कब नहीं, ये वीडियो के एंड तक आपको पता चल जाएगा। और रही बात आपके सीजीएल 2020 मेंस के पोस्टपोन होने की, तो भाई एक कोर्ट केस रिगार्ड से की वजह से या सीजीएल 2019 की वजह से आपके एग्जाम पे रत्ती भर भी फर्क नहीं पड़ने वाला, जीरो परसेंट इफेक्ट आपके इस पे। आपका एग्जाम 28 जनवरी को ही होगा मेंस और 6 फरवरी को टीयर 3 ही होगा आपका। तो जो भी इस डाउट में या ये जो इस वजह से परेशान हो रहे हैं उनको मैं क्लियर कर दूं, कोर्ट केस की वजह से आपको एग्जाम पर कोई वो नहीं आने वाली। हालांकि अभी ओमिक्रॉन का चल रहा है और उन्होंने बोला भी है, जो आपकी डेट्स दी थी तब एसएससी ने बोला था कि, कि कोविड की सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करेगा। ओमिक्रॉन की आपको सबको सिचुएशन पता है कैसे क्या हो रहा है दुनिया में, तो अभी इसके रिगार्डिंग कोई भी वरी वाली बात नहीं आ रही है कहीं से भी। तो ओमिक्रॉन वाली भी उसमें अभी इतना दम नहीं है ओमिक्रॉन वाली बात में। यही दो चीज़ों के ऊपर बच्चे बार बार मुझे क्वेश्चन पूछ रहे थे, कुछ ओमिक्रॉन के ऊपर, कुछ SSC CGL 2019 कोर्ट के। तो दोनों के ऊपर बता दे रहा हूँ कि आपको बिल्कुल भी वरी करने की जरूरत नहीं है, आप पूरी जी जान लगा के पूरा पढ़ते रहो। आपका 28 जनवरी को ही मेंस होगा और 6 जनवरी फरवरी को ही आपका टीयर 3 होगा। तो बिल्कुल भी डिस्ट्रैक्ट ना हो और बिल्कुल भी इन चीज़ों में बिल्कुल भी नहीं पढ़ो और ना ही किसी से, किसी भी मेंटर से सवाल मत पूछो, ठीक है। बुरा लगता है यार, दिल से बुरा लगता है भाई, ऐसा ना किया करो।
आपको फोकस रहना चाहिए, पूरी जी जान लगा के रखो। हालांकि इसके रिगार्डिंग बहुत बच्चों के ये भी आ रही है रिक्वेस्ट कि भैया इसका कुछ बता दो कि हमारे मॉक्स में स्कोर नहीं बढ़ रहे या कैलकुलेशन स्पीड कैसे इंप्रूव हो। इनके रिगार्डिंग मैं जल्दी ही लेके आऊँगा वीडियो और आपको गाइड करने की कोशिश करूँगा जो कुछ भी मेरी अपनी एक्सपीरियंस या नॉलेज है, ठीक है। तो I hope आपको इस चीज़ का जवाब मिल गया होगा। CGL 2020 मेंस बिल्कुल भी पोस्टपोन नहीं होने वाला भैया, आपको 28 जनवरी को ही पेपर देना है मेंस और 6 फरवरी को टीयर 3 देना है। लगे रहिए, देते रहिए। अब बात आते हैं सीजीएल 2019 के कोर्ट केस के रिगार्डिंग। देखो ये किसी आर, बच्चे ने आरटीआई के भेजी थी मुझे, मुझे नहीं पता किसी ने ये फिल की थी। कुछ बच्चे बोल रहे थे कि शुभम भाई ने फिल की थी, अगर उन्होंने फिल की थी तो उनको पूरा फुल क्रेडिट है इस चीज़ के लिए। तो इसमें इन्होंने एप्लीकेशन में जो इन्होंने रिक्वेस्ट डाली थी आरटीआई की, उसमें मैं पूछा था कि सीजीएल 2019 का रिजल्ट कब, क्या उस पर स्टे है, और दूसरा ये पूछा था कि रिजल्ट कब पब्लिश होगा। दो क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इन्होंने पॉइंट नंबर 1, जैसे कि आप जानते हैं, तुरंत स्किप कर दिया जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, और दो दूसरे क्वेश्चन पर बहुत ही स्टैंडर्ड और टिपिकल रिप्लाई जो आता है कि हमारे पास कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है, website search time to time search करते रहें। तो ये तो है जी इनके आरटीआई अगर आप लगाते हो तो इसके रिगार्डिंग एसएससी क्या रिप्लाई देगी आपको पता चल गया, ठीक है। अगर आपको आरटीआई लगानी है ना तो सिर्फ पहला वाला क्वेश्चन ही पूछिएगा, दूसरा वाला मत पूछिएगा। पहले वाले क्वेश्चन पर भी यही टिपिकल जहां तक है रिप्लाई आएगा, स्टैंडर्ड रिप्लाई। अब बात आती है, बहुत सारे बच्चों ने खासतौर पर जो जिस पार्टी ने केस किया था उन्होंने अपने उसमें एक कैंपेन चलाया था जिसमें ग्रीवेंसेस फाइल की गई थी, और उन ग्रीवेंसेस फाइल में उन्होंने एक मुद्दा रखा था जिसमें लास्ट में आ, आपको पता होगा उनके टेलीग्राम चैनल्स पर उन पर आपको पूरा मटेरियल मिल जाएगा, वैसे आप जाओगे कि क्या क्या लिखने को बोला था, जिसमें उन्होंने बोला गया था कि री एग्ज़ाम करवाया जाए हम सभी का मैथ का, ठीक है। और यही ग्रीवेंसेस फाइल की गई थी। ग्रीवेंसेस का रिप्लाई ये सारा आया है और जो कि भेजा किसी बच्चे ने मुझे, पूरा उसका स्क्रीनशॉट भेजा था। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट आपको ये आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट पूरा इसका वो है ध्यान रखने वाली बात कि इन्होंने जो लाइन लिखी है ये एसएससी का रिप्लाई था। In in view of facts given above, conducting examination in single shift by the commission is not possible to be accomplished to exceed. I hope आपको ये आंसर मिल गया होगा कि एसएससी का स्टैंड क्या। एसएससी दोबारा एग्जाम कराने के फेवर में नहीं है, ये आप बोलें तो री एग्जाम कराने के फेवर में बिल्कुल भी नहीं है। ये आपकी ये लाइन यहाँ से यहाँ तक आपको समझ में आ जाएगा कि वो किस चीज़ का क्या है। और बाकी ये पूरा आप पढ़ेंगे तो उससे भी आपका इनका एसएससी का स्टैंडिंग समझ में आ जाएगी कि वो उसके फेवर में नहीं है। सबसे पहली बात तो ये है। और एसएससी का इतना लेट लतीफ़ी का है, इन पर गुस्सा भी आता है कई बार कि ये अपना कोर्ट में मतलब कोशिश भी कोशिश भी नहीं कर रहे अपनी ओर से कि हाँ एग्जाम प्रीपोन, उसकी कोर्ट की हियरिंग प्रीपोन कराई जाए, उस पर हियरिंग जल्दी हो। एसएससी अपनी ओर से बहुत लेट लतीफ़ी दिखा रहा है, बिल्कुल भी इतना ज़्यादा बेकार रवैया हो रखा है एसएससी का इस, इस मामले में जिसकी कोई हद नहीं। अपनी ओर से वो बिल्कुल भी कोशिश नहीं कर रहे, जो कोशिश कर रहे हैं दोनों पार्टियां कोशिश कर रही हैं, हालांकि उसके बारे में भी मैं बात करूंगा। अब बात आती है साहब आगे की कि उसमें भी फ़िलहाल क्या चल रहा है कोर्ट केस के उसमें। तो कोर्ट केस केस के उसमें जो अभी आई है निकल के वो ये आई है कि due to non availability of the division bench list on बारह चार दो हज़ार बाईस। हालाँकि जिस पार्टी ने केस किया था उन्होंने भी अपनी ओर से फॉर्मल रिक्वेस्ट की थी कि जो डेट है वो प्रीपोन की जाए, और दूसरी थर्ड पार्टी तो आ ही रही है। एसएससी की ओर से कोई भी ज़ीरो एप्स वाला एटीट्यूड है, ठीक है। और मैटर यही है कि 12 अप्रैल को ही है सुनवाई, 12 अप्रैल को ही है फॉर्मल रिक्वेस्ट के बावजूद जो पार्टी ने रिक्वेस्ट किया। अब यहाँ पे आगे क्या क्या हो सकते हैं, क्या 15 फरवरी को रिजल्ट आ सकता है, क्या क्या चीज़ें हैं, मैं आपको एक एक करके बताने की कोशिश करूंगा। देखिए, सबसे पहले दो पार्टी हैं, आपको पता है केस में कि एक तो मतलब एक पार्टी तो खैर एसएससी है, एसएससी तो कुछ कर ही नहीं रही, तो उसको तो हम बिल्कुल ना के तौर पर रखते हैं कि वो तो जो होगा वो देखा जाएगा वाले उस पर। तो एक वो है जिन्होंने केस किया था, जो केस किया था उनकी जो प्राइमरी डिमांड है, जो प्राइमरी डिमांड है कि मैथ का एग्जाम, मैं यहाँ पे कोई पक्ष नहीं ले रहा हूँ दोस्तों, जो दोनों के वो फैक्ट्स आपके सामने रख रहा हूँ, फिर उसके चीज़ें में इनके जो डिमांड है वो है कि मैथ का एग्जाम सभी कैंडिडेट का पंद्रह सोलह अठारह वाले सभी का मैथ का एग्जाम दोबारा कराया जाए, ठीक है। इनकी डिमांड ये है कि मैथ का एग्जाम सिर्फ दोबारा कराया जाए, री एग्जाम कराया जाए, वो मैथ का कराया जाए सभी का, और लेवल प्लेइंग फील्ड हो जाएगा, सबके लिए अच्छा हो जाएगा वगैरह वगैरह वगैरह। इनकी अपनी ये डिमांड है। दूसरी पार्टी जो अब थर्ड पार्टी बन रही है, और वो जैसे कि सुनने में आ रहा है कि आज फॉर्मली उन्होंने थर्ड पार्टी बन गए हैं, वो हाई कोर्ट में फाइल कर दी है अपील वगैरह, वो जो भी पीआईएल वगैरह जो कुछ भी वो फाइल कर रहे हैं, उनका जो मेन वो है वो है कि स्टे सबसे पहले वेकेट कराना हाई कोर्ट से, कि स्टे वेकेट हो जाए, क्योंकि आपको पता होगा कि स्टे जो लगाया है वो हाई कोर्ट ने लगाया है और फिर कैट को बोला है कि ये पूरा सुनवाई करो और जल्दी से जल्दी निर्णय दो, ठीक है। और दूसरा इनका यह है कि तो रिजल्ट डिक्लेयर किया जाए कि जैसे ये चीज़ हो जाए स्टे हटा जाए, रिजल्ट डिक्लेयर किया जाए, जो भी इनकी डिमांड है या जो कुछ भी इनका केस है वो चलते रहो, सुनवाई करते रहो आगे और फटाफट से केस खत्म करो। ये दोनों की ये ये डिमांड है साहब, ठीक है। और सुनवाई बारह अप्रैल ही है अभी तक, क्योंकि और सुनवाई ये है कैट में, स्टे लगाया है हाई कोर्ट में, ये गए हाई कोर्ट में कि वो स्टे हटा दिया जाए और कैट कैट की फिर जो भी सुनवाई होती रहे वो होती रहे। अभी यहाँ पे क्या हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ अगर ये चीज़ देखो, एसएससी का आपको पता है, एसएससी ने क्या बोला है ग्रीवेंसेस के रिप्लाई में कि हम री एग्जाम कराने के फेवर में नहीं है। ये एसएससी का स्टैंड है, आप स्टैंड आप समझ सकते हैं कि वो उसके फेवर में नहीं है। अब आगे क्या हो सकता है, देखो ये बच्चे हाई कोर्ट में जाते हैं और अगर चीज़ें वहाँ प्रेजेंट करते करते हैं, अगर हाई कोर्ट को लगता है कि हाँ इनके उसमें दम है, अगर वो स्टे, तो वो स्टे वेकेटेड कर सकता है, ठीक है। अगर हाई कोर्ट को लगा बात नम और वो चीज़ें हुई, और उसके लिए आपका वकील कैसा है और वो वकील कैसे आर्ग्यूमेंट रख रहा है, सामने जो पार्टी है वो कैसे अपने आर्ग्यूमेंट रख रही है, कि कैसे एविडेंसेस प्रोवाइड कराए जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे वकील की क्षमता का भी बात आती है कि कितना अच्छा वकील है, वो कितने अच्छे से चीज़ों को एक्सप्लेन कर पा रहा है जज के सामने, क्योंकि जज के सामने जितने अच्छे से एविडेंसेस रखे जाएंगे और उनको जितने अच्छे से एक्सप्लेन किया जाएगा, जो उसको समझ में आए जज को, उसके बेसिस पर होगा। तो स्टे वैकेटेड किया जा सकता है अगर ये चीज़ हो गई तो। एक तो ये है पहला स्टैंड, क्या क्या हो सकता है वो बता रहा हूँ। दूसरा ये कि हाई कोर्ट स्टे वैकेट करे ही ना और ये बोले कि हाँ वो जैसे सुनवाई चल रही है चलती रहे। दो पॉसिबल आउटकम है अगर ये जैसे ये पार्टी गई और ये चीज़ें करती हैं। यहाँ पर सिर्फ दो ही पॉसिबल आउटकम है और कोई नहीं इस मामले में। अब बात करते हैं इसके आगे और क्या, इसके आगे और क्या, देखो ये इस, इस वाले क्वेश्चन को भी एड्रेस करूंगा। इसके आगे और क्या है, इसके आगे अगर हाई कोर्ट वो नहीं वेकेट करती है, अगर उन्होंने हाई कोर्ट ने वेकेट कर दिया कि हाँ भाई जो स्टे है उसको हटा दो, तो फिर एसएससी फटाफट से रिजल्ट दे देगी। अगर स्टे नहीं वेकेट किया गया, ठीक है, तो फिर बारह को ही, बारह चार, बारह अप्रैल को आपकी हियरिंग होगी, उसके बेसिस पे फिर दो कॉन्सिक्वेंसेस, दो, दो चीज़ें आ सकती हैं उसके उसमें भी। अगर कैट ये ऑर्डर दे दे, कैट दो ही चीज़ें कर सकती है, या तो के, केस को डिसमिस कर देगी, ख़त्म कर देगी और कि हाँ नहीं सब ठीक है और इस चीज़ की प्रोसेस आगे बढ़ाई जाए, या फिर कैट ये ऑर्डर अगर देती है जो उनकी डिमांड है, जिन्होंने डिमांड कर रहे हैं, जिन्होंने केस किया कि हाँ री एग्जाम करा, कराया जाए सभी के बच्चों का, अगर ऐसा कुछ कोर्ट कर दी है, क्योंकि देखो वहाँ पे क्या वकील प्रेजेंट कर रहे हैं, कोर्ट के जो जज हैं वो क्या उस पर सोचते हैं और उनके हिसाब से, क्योंकि देखो इनकी डिमांड है ये कि री एग्जाम कराया जाए, बट क्या जज एग्जैक्टली इस डिमांड को माने, जो डिमांड है तो इसको माने, या फिर कुछ और सजेशन दे, या फिर कुछ और कोई सॉल्यूशन निकाल के इसका कुछ करे, वो जज के ऊपर डिपेंड करेगा और वहाँ कैसी आर्ग्यूमेंट्स और काउंटर आर्ग्यूमेंट्स दी जा रही हैं वकीलों द्वारा, उस पर डिपेंड करेगा। ठीक है, तो ये दो पॉसिबल अब यहाँ पे कॉन्सिक्वेंस है। ये भी हो सकता है कि हाँ कुछ कैट ऐसा ऑर्डर दे दे, गारंटी कुछ नहीं है, किसी को फ्यूचर नहीं पता है कि क्या होगा क्या नहीं होगा। सच बताऊं, सब चाहते हैं कि चीज़ें जल्दी हों, ख़त्म हो, बट अगर वहाँ से हाई कोर्ट से स्टे वैकेटेड नहीं हुआ तो 12 अप्रैल तक आपको वेट करना पड़ेगा। और उसमें फिर कैट क्या क्या कर रही है, कैट क्या डिसीजन दे रही है, वहाँ पर क्या दोनों पार्टीज कैसे अपने एविडेंसेस और वो सब चीज़ें प्रोवाइड करा रही हैं, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। आपको कोई भी बोलने लग जाए कि ये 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 आउटकम आने वाला है, वो आउटकम आने वाला है, देखो हर कोई पॉजिटिव तो रहेगा और हर कोई जिस जिस भी पक्ष के हैं दोनों लोग, वो अपनी अपनी पॉजिटिव पॉजिटिव बातें आपको बताएंगे, उसमें कुछ भी वो गलत नहीं कर रहे हैं, वो सही आपको उनका बनता भी है, हर कोई पॉजिटिव चीज़ें के साथ चलता है। बट यहाँ पे पॉसिबल आउटकम यही है दो तीन।
अगर कैट का ये भी आ बिल्कुल आ सकता है, सब कैट का मैं बताऊँ, वहाँ पर अगर चीज़ें ऐसी हुई कि हाँ री एग्जाम कराओ, बिल्कुल आ सकता है। सच बात सच बात यह है, ये भी एक सच्चाई है कि ऐसा भी दे सकते हैं, कैट कुछ ऐसा भी दे सकता है कि नहीं, इन दोनों के बीच में कुछ और रास्ता निकाल के कुछ और भी बत, कुछ ऑर्डर दे दे, और ऐसा भी हो सकता है कि बिल्कुल केस को डिसमिस ही कर दे। सारी पॉसिबिलिटीज़ ये हैं। और कोई भी कह रहा, चाहे इधर वाली पार्टी कह रही है, चाहे इधर वाली पार्टी कह रही है कि नहीं हम जीतेंगे जीतेंगे, वो सब बोलते हैं। हर जैसे आप इलेक्शन में जाते हो, हर पॉलिटिकल पार्टी कहती है हम जीतेंगे जीतेंगे, लास्ट में कुछ जो कुछ निकल के आता है वो फिर बाद में वो आता है, फिर वो सबको एक्सेप्टेड होता है। तो वही चीज़ होगी। क्या रिजल्ट पंद्रह फरवरी को पॉसिबल है? एक केस में, सिर्फ एक केस सिनेरियो में अगर हाई कोर्ट से स्टे वैकेटेड हो जाता है तब पॉसिबल है। अगर हाई कोर्ट से स्टे वैकेटेड नहीं होता है तो बारह अप्रैल को अगली हियरिंग है, उसके बाद फिर और आगे कौन कितनी हियरिंग हो, क्या फाइनल वो आए, कितना लंबा जाए, नो आइडिया। हो सकता है, सच बताऊं कि इस साल के दो हज़ार बाईस का भी आधा साल चला जाए या एंड दो हज़ार बाईस का आ जाए, बिल्कुल हो सकता है, ये पॉसिबिलिटी है। सीजीएल 2070 के केस में हमने देखा कि एक एक साल तक पूरे हम वेट करते रहे थे कि कब हियरिंग होगी, चार चार महीने तक वेट करते थे, हियरिंग नेक्स्ट हियरिंग कब, नेक्स्ट हियरिंग कब। तो ये चीज़ देखी हुई है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि क्या क्या है आपको पॉसिबल, सारी पॉसिबिलिटीज़ मैंने बता दी हैं। पंद्रह फरवरी को रिजल्ट एक ही केस में आ सकता है अगर वो चीज़ होती है तभी, और कोई केस में पंद्रह फरवरी को रिजल्ट आना पॉसिबल नहीं लग रहा अभी उसके हिसाब से, ठीक है। और क्या इसके केस के पॉसिबल आउटकम हो सकते हैं वो भी मैंने आपको सारे बता दिए। I hope आपको इस केस के रिगार्डिंग हर चीज़ अब इन्फॉर्मेशन मिल गई हो। और डर का माहौल तो देखो है, सच बताऊं डर का माहौल सभी बच्चों में है। अब जो भी एस्पिरेंट्स हैं सीजीएल 2019 वाले, जो भी एस्पिरेंट्स हैं, मैं तो ये बोलूँगा सीजीएल 2020 का अगर आप आपने प्रीलिम्स क्लियर किया हुआ, अच्छे से मेंस तो अच्छे से प्रिपेयर करो, या फिर इसके अलावा एनटीपीसी वगैरह का एग्जाम है, अगर प्रीलिम्स आपका अच्छा स्कोर है, मेंस फरवरी में होने वाला, उसको अच्छे से दे लो, हो सकता है उसकी पहले ज्वाइनिंग आ जाए सीजीएल 2019 से पहले, अगर ये चीज़ें लंबी खिंच गई तो। या फिर आप कुछ और प्राइवेट प्राइवेट में जॉब कर रहे हैं तो वो जॉब वगैरह आप कंटिन्यू करें, या फिर कुछ अपना और कुछ करना चाहते हैं वो कर लें, क्योंकि ये अभी लंबा जो समझ में आ रही है, क्योंकि अगर ये प्रीपोन हो जाती है, अगर ये कि हाँ भाई जनवरी वगैरह में या दिसंबर में ही कुछ हियरिंग वगैरह हो रही होती, तब भी एक उम्मीद थी कि कुछ शायद कुछ जल्दी हो जाए। अगर प्रीपोन हो नहीं रही है, उन्होंने कोर्ट ने साफ वो चीज़ें कर दी हैं, एसएससी अपनी ओर से कुछ कुछ भी कोशिश नहीं कर रही है, जीरो परसेंट एफर्ट डाल रही है एसएससी अपनी ओर से बच्चों के इस सीजीएल 2019 के उसमें। तो जो कुछ भी है दोनों पार्टियां कर रही हैं और ये चीज़ें आपके सामने मैंने सारी रखी हैं। I hope आपको सारा जवाब मिल गया हो। तो जो भी सीजीएल 2019 वाले हैं, कुछ और ट्राई कर लो भाई, कुछ और जॉब वॉब लग रही हो वो कर लो प्राइवेट में, या कुछ और करना चाहते हो, कोई एग्जाम है या कोई बिजनेस है वो कर लो, ट्राई कर लो, क्योंकि ये लंबा खींचेगा, क्योंकि रिजल्ट भी आएगा। मान लो एक्साइज इंस्पेक्टर लग गए तो एक साल तो उसके बाद फिर वैसे ही ज्वाइनिंग लग जानी है, तो एक साल उसके बाद को वेट करना है आपको, तो अभी बहुत सारी लंबी चीज़ें चलेंगी। मिनिस्ट्री मिल गई तो फिर भी आपको जल्दी थोड़ा सा ज्वाइनिंग मिल जाएगी।
तो यही सब था और आप लोगों को बहुत आ रही थी ये सब चीज़ों के बारे में, तो मैं सोचा एक ही बार उसमें सब कुछ कर दूं। बाकी कोई भी अपडेट और फ्यूचर में आता है, कुछ अच्छी पॉजिटिव न्यूज आती है, कुछ भी आता है, मैं Sedulous Chaudhary Telegram पर डाल दूंगा या वीडियो लेके आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही था। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी आपसे मुलाकात होगी। तो टाटा बाय बाय, जय हिंद।